बहुत लोगों ने कहा we for Vinnovative के वीडियो दिखते नहीं। मैंने सबसे कहा घंटी भी दबानी पड़ती है भैया, घंटी नहीं दबाओगे तो वीडियो नहीं दिखेगा।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनोद साहू और आप देख रहे हैं we for Vinnovative. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जुलाई अगस्त सितंबर की जो तीसरी तिमाही शुरू हुई है, इसमें कुछ लघु बचत योजनाएं होती, कुछ स्मॉल सेविंग स्कीम होती, उनकी ब्याज दर क्या रखी गई है। अगर आप PPF हुई या फिर किसान विकास पत्र हुआ, सुकन्या समृद्धि योजना हुई, पोस्ट ऑफिस की कुछ योजनाओं में अगर आप लगातार इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको हर महीने, हर तीन महीने में ये ज़रूर देखना होता होगा कि इस तिमाही की ब्याज दर क्या है, सरकार ने उन ब्याज दरों को बदला है या फिर नहीं बदला है। आपको बता दें कि जब अप्रैल, मई और जून की ये जो तिमाही आई थी तो उस टाइम सरकार ने क्या किया था, इन सभी जो भी बचत योजनाएं हैं उनमें सब पर ब्याज दर धीरे धीरे कम कर दी थी। अब जब कोरोना की ये महामारी चल रही तो सब लोगों के दिमाग में ये बात ज़रूर बैठी थी कि चाहे वो PPF हो, सुकन्या समृद्धि हो, किसान विकास पत्र हो, टीडी हो, एफडी हो, जो पोस्ट ऑफिस की जो भी योजनाएं होती सेविंग वाली, उनमें गवर्नमेंट इस तिमाही के लिए कुछ ना कुछ ब्याज ब्याज दर ज़रूर कम करेगी। ऐसा सब लोगों के मन में ये सारी बातें थी। तो हम आपको बारी बारी से बताएंगे कि आखिर इस समय जुलाई अगस्त सितंबर की तिमाही के लिए आखिर ब्याज दर क्या है। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में, जो कि बेटियों के लिए बहुत ही अच्छी योजना होती है। सिर्फ बेटियों के लिए खुलवा सकते हैं। इक्कीस साल के बाद खाता मेच्योर हो सक हो जाता है और पंद्रह साल तक आपको उसमें पैसा जमा करना पड़ता है। और उसमें इस टाइम करंट यानी कि जुलाई अगस्त सितंबर के लिए सरकार उसमें दे रही सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट की ब्याज दर। दूसरी अगर हम बात करें किसान विकास पत्र की, किसान विकास पत्र एक ऐसा बॉन्ड होता है जो कि आप उसमें पैसा जमा कर सकते हैं। और अगर हम बात करें कि उसमें इस टाइम कितना पैसा, कितनी ब्याज दर मिल रही है, तो उसमें आपको मिल रही है सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट। और आपका जो भी ये किसान विकास पत्र है वो एक सौ चौबीस महीने में मेच्योर हो रहा है। इस तिमाही के लिए ब्याज दर है सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट। अगर हम PPF की बात करें, काफ़ी अच्छी योजना है, टैक्स सेविंग स्कीम है ये PPF, पब्लिक प्रोविडेंट फंड, जो कि पंद्रह साल के लिए होती है, पंद्रह साल के बाद मेच्योर होती है, उसके बाद भी आप उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। और इस तिमाही के लिए उस पर ब्याज दर है सेवन पॉइंट वन परसेंट। जब ये स्कीम शुरू हुई थी तब इस पर काफ़ी अच्छा ब्याज था, eight point four percent, eight point five percent, लेकिन सरकार धीरे धीरे इन सभी स्कीमों पर ब्याज कम करती जा रही है। अब अगर हम आपको बात करें NSC के बारे में, यानी कि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के बारे में, तो यहाँ पर जो भी जो ब्याज का कैलकुलेशन होता है, जो कंपाउंडिंग होती है वो ईयरली होती है। और इस पर आपको जुलाई अगस्त और सितंबर में जो ब्याज है, जो ब्याज दर है वो सिक्स पॉइंट एट परसेंट रहेगी।
अब अगर हम आपको बताते हैं मंथली इनकम अकाउंट के बारे में, जो कि पोस्ट ऑफिस में होता है, उस पर आपको 6.6 परसेंट जो ब्याज दर है वो मिलता है। हम आपको बता दें senior senior citizen saving scheme के बारे में, जो कि बुजुर्गों के लिए होती है, जिनकी एज 60 प्लस होती है, वही लोग इसमें अकाउंट खुलवा सकते हैं पोस्ट ऑफिस में जाकर। वहाँ पर मिल रही है 7.4 परसेंट आपको ब्याज दर, सबसे ज़्यादा ब्याज इसी में मिलती है। तो इस तरह से ये कुछ सरकार की योजना है, लघु बचत योजना है, स्मॉल सेविंग स्कीम है, जिन पर हर तीन महीने में ब्याज दर कुछ ना कुछ बदलती है। और इस तीन, इस तिमाही के लिए, इस तीन महीने के लिए, जुलाई अगस्त सितंबर के लिए हमने आपको PPF के बारे में, सुकन्या समृद्धि के बारे में, NSC के बारे में, किसान विकास पत्र के बारे में, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम के बारे में, इन सब के बारे में आपको ब्याज दर बता दी है। उम्मीद करते हैं हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। इस तरह के और भी वीडियोस पाने के लिए we for Vinnovative को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। शुक्रिया।